नमस्कार, हेल के टुड़े में आपको स्वागत है एक सवाल उस्ते रहते है हमारे पेशेंट हमें, वह है कि दॉटर साब हमारे पेशेंट का उमर तो 80 साल हो गया है, इस उमर में क्या करना गुटना बदल के यह पेशेंट के बच्चे पूछते हैं, कभी-कभी पेशेंट ख और क्या करना है, पुड़ा जिन्दिगी तो बिता लिया, थोड़ा सा दिन जीना है, क्या करना गुटना बदल के यह पूई को ऐसा होता है, वो चाहते तो है कि गुटना बदल ले, लेगि उनके मन के अंदर शंका होता है, इस इस में आके, हिलिंग नहीं हो पाएगा, इस सावलों का जवाब ढूनते हैं अगर हमें पता है कि नीरेप्लेस्मेंट क्यों किया जाता है तो पहले जो दो सवाल है उसका जवाब नेरे प्रेसमेंट क्या जाता है ताकि किसे के quality of life में improvement हो जाए osteoarthritis के दोरान जो knee pain होता है जो knee के instability होता है और उनका activity level बिलकुली कम हो जाता है और social activity नहीं कर पाता है कुछ-कुछ patient के लिए ऐसा हो जाता है कि अपने विस्तर से उठके toilet तक भी नहीं जा पाता है अगर ऐसा स्थिती में knee replacement के बाद कोई सच्छन से अपने आप यह सारे काम कर सकते है तो पर क्यों भी करना चाहिए उमर कितना भी हो हाँ जो लास्ट वाला सवाल है क्या इस उमर में इस surgery का stress सहन कर पाएंगे तो basically जब भी हमारा कोई patient होता है जिनका knee replacement के लिए हम सोचते हैं और patient भी चाहते कि उनका knee replacement हो तो हम सार्जेरी से पहले उनका सारे जांस पाटल कर लेते हैं देख लेते हैं कि घुट में बदलने के सार्जेरी के दोरान जो stress आएगा उस तरह का stress वो जहल पाएंगे कर ने वो देखने का साहस तरीका होता है कि उनका cardiac function कितना है cardiac reserve कितना है हमारे पास तरह तरह का test है cardiac activity देखने के लिए उस सारे test करते हैं और cardiologist के पास बहुत अच्छा scoring system है जिसके दोरा वो निकाल लेते हैं कि कितने percent cardiac risk हो सकता है मतलब surgery के दोरान जो surgery का stress आएगा जो blood loss होगा उसके दोरान heart पे कितना stress आएगा अगर ये चीजे पहले जांस परतल करके पता लग जाता है और एक optimum level पता लग जाता है कि हाँ उस patient के शरीर के इतना श्रमता है उनका heart के इतना श्रमता है कि साजल जेल पाएंगे क्योंकि कोई दिक्कत ही नहीं है आचा heart के function के सिवा और क्या है हम देखते हैं उनका किड्नी का function ठीक है कि नहीं मतलब किड्नी सही तरह से काम कर रहे है कि नहीं शरीर से क्रियेटिनिन और पानी निकल पा रहे है कि नहीं जो भी blood test से पता लग जाता है अगर डायवेटिक है तो उस डायवेटिस में डायवेटिक कितना कांट्रोल में है कि है नहीं है तो बेसिकलिए हम एक ओल डेज में जो असी साल के इसके उपर की ऐसे कोई हो उनका नी रिप्लिस्वेन करना है इस सारे चीजें हम जाज पार्टल करके देख लेते हमारे एनस्थेटिस टीम हमारे काडियोलोजिस्ट बाकी सारे जो डॉक्टर्स है सारे मिल्केस पेशन को देखते हैं देखने के बाद डिसिशन होता है कि क्या यह पेशेंट सार्जेरी का स्ट्रेस जहल पाएंगे की निए अगर इन सारे पर करता है कि वो पेशेंट खुद कैसे जीना चाहते हैं कैसे अपना लाइफ का क्वालिटी बरतरा रखना चाहते हैं दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको अच्छे लगे और लगता है कि इन्फॉर्मेटिव है और दूसरों को भी इसका फाइदा हो सकता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हम रखके अपका ख्यार